Black mark का क्या मतलब होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Black mark का मतलब होता है कलंक का धब्बा या काला चिन्ह, यानी कि किसी चीज़ पर कोई काला धब्बा या काला निशान होता है तो उसको भी Black mark कहते हैं। इसके अलावा इसका अलग अलग कॉन्टेक्स्ट में अलग अलग तरीके से इस्तेमाल किया जा सकता है। अगर हम किसी की पर्सनल रेपुटेशन की बात करें तो उसमें अगर कोई मान लीजिए वो कोई गलत व्यवहार करता है या कोई घोटाला करता है तो उसको आप उसकी पर्सनैलिटी पर या उसके करियर पर एक धब्बा कह सकते हैं। इसी तरीके से फाइनेंशियल और क्रेडिट हिस्ट्री की बात करें तो Black mark का मतलब हो सकता है कि मान लीजिए उसने कोई लोन लेकर उसकी रीपेमेंट ना की हो या कोई भी किसी एक बार वो कोई पेमेंट उसकी मिस हो गई हो या वो कभी दिवालिया हो गया हो, तो वो उसकी जो है फाइनेंशियल हिस्ट्री पे या क्रेडिट हिस्ट्री पे एक Black mark हो सकता है। इसी तरीके से एकेडमिक या प्रोफेशनल करियर्स की या रिकॉर्ड्स की बात करें तो उसमें Black mark का मतलब होता है कि जब किसी स्टूडेंट को या किसी एम्प्लॉय को कोई सज़ा के तौर पर कोई उसके खिलाफ कोई एक्शन लिया जाता है या कई बार डॉक्यूमेंट्स में कुछ लिख दिया जाता है कि इसका ये ये व्यवहार जो है गलत था या इसको इस ये सज़ा मिली, तो उसको एक Black mark कहा जाता है। तो इस तरीके से Black mark का अलग अलग कॉन्टेक्स्ट में अलग अलग तरीके से इस्तेमाल किया जा सकता है।
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।